स्वागत है आपका all India anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर अपने all India anganwadi news channel में। मैं sudhanshupatel आप लोगों की समस्याओं पर विचार करूंगा। यहां पे आपको मैं बता दूं, हमारी जो बहनें जिनका मानदेय नहीं आया था, दरअसल वो क्यों नहीं आया था उस बात को लेकर के आज आप लोगों को जानकारी मैं देने वाला हूं। यहां पे जानकारी आ चुकी है हमारे पास अपनी साइमा बहन के द्वारा, उन्होंने मैसेज किया है, उनका कहना क्या है आइए आपको हम बताते हैं। तो कब तक आपका मानदेय आ जाएगा, ये खुशखबरी है आप हमारी बहनों के लिए मानदेय को लेकर के। तो जान लो कब आएगा आपका मानदेय। और ये सच्ची खबरें आप देख रहे हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक और अपने वीडियो को शेयर जरूर करना। हम सब जानते हैं कि हमारी आवाज़ को ना तो मीडिया दिखाता है कभी चैनल वगैरह पर, जब भी हम लोग धरने करते हैं हमेशा हम लोगों को अपने ही आप ही इन चीज़ों को बल देना पड़ता है, शेयर करना पड़ता है, हर एक चीज़ हम लोगों को खुद ही करनी पड़ती है। दोस्तों अपने आप अपने चैनल के वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि हमारी अन्य बहनें सच्चाई जो है वो जान पाएँ और सच्ची खबरें देख पाएँ। तो चलिए देखते हैं, आपको हम बताते हैं क्या जानकारी निकल के सामने आ रही है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है, साइमा बहन का मैसेज आया हमारे पास, उन्होंने कहा है कि बहनों के मानदेय को लेकर तीन बार बात की है उन्होंने और एक बिल नहीं डला था, वो जो है सत्ताईस तारीख को डाला गया है, अभी सत्ताईस तारीख को, पिछली सत्ताईस तारीख को, और मानदेय उस हिसाब से बुधवार तक आ जाना चाहिए, जो बात हुई है वो साइमा बहन ने हमको बताई है। तो यहाँ पे ये साइमा बहन के द्वारा एक प्रयास सराहनीय कार्य, उन्होंने ही जो है बारह या तेरह मार्च को जो है एक बार फिर कोशिश की थी, फोन किया था और निदेशालय में तब जानकारी ली थी, तब आपका मानदेय वो उन्नीस मार्च को आया था खातों में, होली के ऐन एक दिन पहले। और वही एक बार फिर प्रयास हमारी बहन ने दोबारा फिर किया और ये आप देख रहे हैं तीन बार बहन ने फोन किया, उसके बावजूद जो है सरकार अब सत्ताईस तारीख को एक डाला गया है बिल वगैरह, जो पहले बिल नहीं पड़ा था वो बिल अब डाला गया तो सत्ताईस को तो हो सकता है हमारी जो बहनें हैं उनका मानदेय बुधवार तक आ जाए हमारी बहन के हिसाब से। देखिए हर चीज की एक सीमा होती है सच्चाई को लेकर के, ये यहीं तक सीमित है और यहीं तक मैं आपको बता रहा हूं कि हमारी बहन ने प्रयास किया और बहन को ये जवाब मिला और वो हमने आपके समक्ष रखा है। अब हमको देखना ये होगा कि जैसे सच्ची खबरें निकल के सामने आई थी, बहन ने जो सच कहा था वही सच आपके सामने निकल के आया था। जो आपने उन्नीस मार्च को देखा आपके खातों में पैसे आ गए। हमने कहा था कि जो है शनिवार को डाला गया था और आप लोगों का पैसा आ जाएगा, चेक लगा दी गई, तो चेक लगा दी गई थी, पैसा भी आया सभी के खातों में, लेकिन बहुत सी बहनें छूट गई थी। तो वो कारण यही था कि बिल नहीं डला था, जैसी कि जानकारी निकल के आ रही है। और अब वो बिल डाल दिया गया सत्ताईस तारीख को, आज तीस तारीख हो चुकी है, तीन दिन होने को आ गए हैं और आप देख रहे हैं। फिर हो सकता है बहन के हिसाब से कि बुधवार को बहनों के खाते में आ जाना चाहिए, तो आज से आप बुधवार तक इंतजार करना पड़ेगा हमारी बहनों को, और ये मानदेय की समस्या शायद समाप्त हो जाए और बहनों के खाते में पैसे आ जाएं। तो ये उम्मीद की किरण जगती है हमारी साइमा बहन से। हमने कोशिश की थी, हमारे चैनल पे बहुत से लोग देखते हैं और बहन को काफ़ी पसंद करते हैं, उनकी जो ऐसे तरह की जो प्रयास होते हैं उनको बहन के, तो उन चीज़ों की बहुत सराहना की जाती है हमारे चैनल पर। तो बहन का ये प्रयास सराहनीय था और मैं मैं यही उम्मीद लगाकर बैठा हूँ हमारे चैनल के सभी लोग कि बुधवार तक सरकार पैसा भेज दे, जिससे हमारी और हमारी बहनों की जो समस्या है वो समाप्त हो सके। और यहाँ पे देख रहे हैं, मैं गोरखपुर ज़िले से ज़िले की आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हूँ, मेरे वहाँ भी फीडिंग का पैसा लग रहा है। एक बहन का हमारे पास मैसेज आया, लेकिन उनका कहना क्या है, उनका कहना है मेरा नाम मत बताइएगा, और उनके वहाँ पाँच सौ रुपये मांगा जा रहा है सुपरवाइजर से। अब आप खुद सोचिए सभी लोग जो भी लोग हैं, लेकिन इन चीज़ों को लेकर के हम आवाज़ उठाना चाहते हैं, हम आवाज़ उठाते हैं, लेकिन आप लोगों को भी शेयर करना पड़ेगा। साथ ही मैं एक छोटा सा संदेश ये दे दूं कि देखिए, संगठन तो आपके लिए आवाज़ उठा देंगे, हमने बात भी कर ली है, लेकिन वही चीज़ें हैं, क्या आंगनबाड़ी बहनें, अब मान लीजिए यही बहन है, ये अपना नाम तक बताने से हमारी बहन डरती हैं, तो अब इससे क्या होगा, क्या जब इनसे पूछा जाएगा, वहाँ पे हम लोग जाएंगे कि हमारी बहनों के साथ में ये ये चीज़ हो रही है, डाटा फीडिंग को लेकर के पैसे वसूले जा रहे हैं सुपरवाइजर के जरिए, और जिसका पेमेंट सरकार ने किया है खुद ही, आज आप लोगों को इसी वीडियो में हम वो भी दिखाने वाले। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना और बहुत अच्छे से देखना और शेयर जरूर करना। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा, तो कैसे हम लोगों की आवाज़ को बल मिलेगा, जब बहन कह रही हमारा नाम मत बताना, मैं नाम नहीं बताऊंगा, जो बहन कहती है मैं वही करूंगा, लेकिन ये चीज़ खुद से सोचिए, शोषण के खिलाफ आवाज़ आपको ही उठानी पड़ेगी, तभी आप से इन चीज़ों से छुटकारा पा सकते हैं। देखिए, हम आप लोगों के ऊपर इतना सब प्रयास करते हैं कि आप लोगों के साथ ये वो ना हो, और इसके लिए क्या करना होगा, आप सबके पास तो फ़ोन कम से कम निदेशालय में अगर हम लोग बात रखेंगे कि हमारी बहनों के साथ में डाटा फीडिंग को लेकर पैसे लिए जा रहे हैं, अगर इस बात को वहां पहुंचाएंगे तो वो क्या सीधा जवाब देंगे, क्वेश्चन करेंगे कि चलिए बात कराइए किसके साथ में ये हो रहा है, किस ब्लॉक में कौन आंगनबाड़ी बहन है जिससे पैसे लिए जा रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, आपका अगर नाम देंगे तो आप तो कहेंगे कि हमने साफ साफ अगर इनकार कर देंगे आप लोग तो कैसे काम चलेगा। आप मेरी बातों को समझिए सब लोग, यही हम कहना चाहते हैं। तो हमें जरूरत है उन सभी बहनों की जो मजबूती के साथ में इन शोषण के खिलाफ आवाज़ उठा सकें, और अपने चैनल पर इसी वीडियो के नीचे आप कमेंट करें और अपना नाम और अपना जिला और बताएं कि हमारे यहाँ पे इतने इतने पैसे लिए जा रहे हैं, और अपना नंबर वगैरह भी डालें, ताकि भविष्य में अगर हम संगठन प्रयास करना चाहते हैं, संगठनों का कहना है कि अपने यहाँ पे जो है एक एप्लीकेशन लिखें हमारी बहनें, पाँच छः सात बहनें मिलकर के एक एप्लीकेशन लिख दें और उस पर अपनी सभी बहनें जो छः सात बहनें हो जाएं या दस पंद्रह जितनी भी बहनें हों, सभी लोग साइन कर दीजिए अपने, और वो ज्ञापन अपने वहाँ के जो जिला अध्यक्ष वगैरह हों संगठन के उनको सौंप दें, या वहाँ तक नहीं पहुँच पा रहे हैं तो संग उस कॉपी को ही आप कम से कम एप्लीकेशन को लिख करके अपने चैनल पर या हमारे नंबर पर ही सेंड कर दें। हम यहाँ से सीधा आंगनबाड़ी के संगठनों को सेंड कर देंगे और आपकी आवाज़ जरूर उठाई जाएगी। तो वही चीज़ें हैं, सफल प्रयास आपको ही करने हैं, हम सब आपका सहयोग करने के लिए। जब आप ही अपनी चीज़ों से कतराएंगे तो कैसे विचार होगा। तो ये थी कुछ छोटी सी बात। और यहाँ पे आप आपको बताते हैं, यहाँ पे एक और मैसेज लगा है, उनका भी यही कहना है कि जो जनवरी और फरवरी का जो मानदेय है वो उनका नहीं आया है। और ये है आपके उनका, इनकी भी यही समस्या है मेरे हिसाब से, वाराणसी से ये हैं और ये तमाम लोगों की समस्याएं थी। तो मानदेय को लेकर के निश्चिंत हो जाइए आप सब लोग, मानदेय आपका बुधवार को आने की उम्मीदें बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि साइमा बहन जब कुछ कहती हैं तो वाकई में वो सच निकलता है और सच ही होता है। और रही बात सच झूठ की, तो वो समय पर पता चल जाएगा, लेकिन उम्मीदें हमें भी हैं और हमारे चैनल से जुड़े लोगों को भी हैं कि बुधवार को अगर बहन ने कहा है तो उनका प्रयास बेकार नहीं जाएगा और सरकार को सोचना चाहिए और बुधवार को मानदेय बहनों के खातों में आना चाहिए। तो यहाँ पे अगली जो खबर है, जैसा कि आप लोगों को कैलेंडर को लेकर के मैं देना चाहता हूं, ये रहा आपके बाल विकास एवं पुष्टाहार विभाग। माह जो आपका अप्रैल चलने वाला है, अगला जो माह आने वाला है उसको लेकर के 2019 का गतिविधियों का कैलेंडर किस दिन क्या मनाया जाएगा आप सभी बहनें नोट कर सकती हैं। एक अप्रैल सोमवार को सेक्टर स्तरीय बैठकें हैं और दो अप्रैल मंगलवार को परियोजना स्तरीय बैठकें। तीन अप्रैल जो बुधवार को आपका सुपोषण स्वास्थ्य मेला मनाया जाएगा और परिवार योजना जो परियोजना जो स्तरीय बैठकें हैं दोस्तों वो भी मनाई जाएंगी। चार अप्रैल बृहस्पतिवार को जनपद स्तरीय बैठकें और पांच अप्रैल को बचपन दिवस मनाया जाएगा और छह अप्रैल शनिवार को आपका वी एच एस एन डी जो तथा सैम मैम जो लाल और जो आपके बच्चे होते हैं उनका चिन्हांकन वगैरह ये सब कुछ किया जाता है, वो सब कुछ मनाया जाएगा सैम मैम। और आठ अप्रैल को आपका किशोरी दिवस मनाया जाएगा और नौ अप्रैल को जनपद स्तरीय बैठकें हैं और दस अप्रैल को आपका वही सैम मैम बच्चों का चिन्हांकन और आपका ग्यारह अप्रैल को निकल के आ रहा है और आपका ई ई सी सी जो ई डे वगैरह है वो मनाया जाएगा। और इसके बारे में खैर ज़्यादा जानकारी नहीं है अब, लेकिन बता दूं आपको 12 अप्रैल को जो परियोजना स्तरीय बैठकें हैं वो मनाई जाएंगी। 13 अप्रैल को जो आपका फिर वही सेम मैम बच्चों का चिन्हांकन और 15 को ममता दिवस मनाया जाएगा, 16 को जनपद स्तरीय बैठकें हैं, 17 को आपका वही सेम मैम बच्चों का चिन्हांकन और 20 अप्रैल जो है वो अन्नप्राशन दिवस मनाया जाएगा। तो जो आपकी मेन मेन है, जैसे कि 20 अप्रैल डेट है अन्नप्राशन दिवस को लेकर के, दूसरा आपका 25 को लाडली दिवस काफ़ी जो है चर्चा में रहता है और 27 को जो सैम मैम ये तो आपका ऐसे ही है और 30 अप्रैल को जो गोद भराई दिवस है ये भी काफ़ी संख्या में बहनों के द्वारा मनाया जाता है। तो यहाँ पे पाँच, आठ अथवा पंद्रह अथवा बीस अथवा पच्चीस अथवा तीस अप्रैल को पुष्टाहार का वितरण बहनें कर सकती हैं। इसमें कोई भी डेटें हैं यहाँ पे आप देख रहे हैं, डेट वगैरह को लेकर पुष्टाहार का वितरण कब करना है और इन चीज़ों को, तो यहाँ पे जो खास निकल के आ रही हैं तारीखें वो आपकी जो जैसे कि सुपोषण स्वास्थ्य मेला तीन अप्रैल को बहुत जरूरी है बहनों को मनाना, फोटो वगैरह भेजना। और यहाँ पे पाँच अप्रैल को बचपन दिवस और आठ अप्रैल को किशोरी दिवस आपका इंपॉर्टेंट है। और वैसे इंपॉर्टेंट तो सभी हैं, लेकिन अपने हिसाब से जिनकी फोटो वगैरह काफ़ी भेजनी होती है बहनों को चर्चा में रहती है, जैसे ममता दिवस पंद्रह अप्रैल को और बीस अप्रैल को अन्नप्राशन दिवस, इन चीज़ों की फ़ोटो वगैरह लगानी पड़ती हैं, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और चर्चा में भी रहती हैं। अगली जो बात आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ उसमें लिखा है वर्ष 2018 और 19 के दौरान की गई गतिविधियों की सूचना पूर्ण रूप से एकत्र करके वेबसाइट पर विलंब विलंबतम जो है 20 अप्रैल तक अपलोड की जानी है। अतः इस माह परियोजना स्तर पर तो 20 अप्रैल तक, अभी मार्च चल रहा है, अप्रैल तक आपको सभी ये योजनाएं वगैरह जो थी वो सब सभी फोटो वगैरह अपलोड करनी होंगी। अतः इस माह परियोजना स्तर पर कृपया दो बैठकें दिनांक 2 अप्रैल एवं 3 अप्रैल को आयोजित की जाएंगी। सीडीपीओ द्वारा सभी मुख्य सेविकाओं से पूरी सूचना प्राप्त की जाए। जनपद स्तर पर दो बैठकें 4 अप्रैल एवं 9 अप्रैल को आयोजित करके सूचना प्राप्त की जाए। यदि कोई जो है कमी दृष्टिगोचर पर हो तो परियोजना स्तर पर 12 अप्रैल को पुनः बैठक करके वह सूचना प्राप्त कर ली जाए तथा अप्रैल जो आपका 16 अप्रैल है जनपद स्तर पर बैठ के करके सभी सूचनाएं पूर्ण रूप से तैयार करके वेबसाइट पर समय पर जो है अपलोड भी की जाए। तो ये जानकारी आप लोगों के लिए थी। ये कैलेंडर वगैरह जो अपने फेसबुक पेज पर भी डाल दिया जाएगा, से फेसबुक पेज पर सर्च करना all India anganwadi news, आपका फेसबुक पेज आ जाएगा और उस पेज पर भी आप जाकर के जुड़ सकते हैं और वहां से भी जानकारियां समय समय पर ले सकते हैं। दोस्तों दोस्तों अगली जो बड़ी खबर निकल के आ रही है वो ये है कि निदेशालय बाल विकास सेवा पुष्टाहार विभाग की तरफ से ये लेटर 27 फरवरी का, जिसमें आंगनवाड़ी जो बहनें हैं उनको डाटा फीड वगैरह को लेकर के वो काफी परेशान है। ये वेबसाइट भी यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे डब्ल्यू डब्ल्यू जो आई सी डी एस और एम I S dot in पर आपको विजिट करना था, लेकिन ये लिंक अब जो है खुल नहीं रही है, जिसको लेकर के हमारी बहुत सी बहनें परेशान हैं। तो मैं यही कहना चाहूंगा, जो परियोजना मुख्य सेविकाओं के माध्यम से फीड किया जाना है, ये सभी चीजें जो है वो परियोजनावार जो मुख्य सेविका के माध्यम से फीड किया जाना है, ये अंडरलाइन आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो जिस चीज को लेकर के मैंने आपको बताया था कि ये काम आंगनबाड़ियों से के लिए नहीं, ये जो मुख्य सेविका उनके लिए। तो आइए आपको हम बताते हैं। आंगनबाड़ी केंद्रों पर पंजीकृत लाभार्थियों के जो डाटाबेस हैं तैयार करने पर विशेष बल दिया जा रहा है। इस हेतु प्रत्येक जो आंगनबाड़ी केंद्र पर पंजीकृत लाभार्थियों के पूरे विवरण की आवश्यकता होगी। उपरोक्त डाटाबेस तैयार करने हेतु एक प्रारूप निर्धारित किया गया है और जिसे जो है आपके लिंक पर जो केंद्रवार परियोजनावार मुख्य सेविका के माध्यम से फीड किया जाना है। और आपको मैं बता दूं, और फीडिंग को लेकर को जो है सरकार ने पैसे भी दिए हैं, उन चीज़ों को लेकर के भी आप लोगों के सामने अभी मैं रखने वाला हूं यहाँ पे आप, ताकि आप लोगों को अंदाजा लग पाए कि सरकार ने पैसे वगैरह दिए हैं। और यहाँ पे ये एक आप लोगों के लिए रिपोर्ट को लेकर के जानकारी आप लोगों को दे दूं, इसमें लिखा हुआ है यहाँ पे तीन नंबर वगैरह जो आप देखेंगे पॉइंट पर, वहाँ पे लिखा है ब्रॉडबैंड इंटरनेट का उपयोग मात्र परियोजना कार्यालय पर ही किया जाएगा। इस फीडिंग को लेकर के आंगनबाड़ी मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों के उपयोगार्थ ही फीडिंग हेतु धनराशि का भुगतान किया जाएगा। तो आंगनबाड़ी केंद्रों के उपयोग के लिए ताकि ये सब चीज़ें हो पाएँ तो इंटरनेट वगैरह की व्यवस्था सरकार को करनी चाहिए थी। ये तमाम चीज़ें, उन चीज़ों को लेकर के सरकार ने काफ़ी कुछ किया। कंप्यूटर जो है सहवर्ती उपकरण का उपयोग मात्र जिला कार्यक्रम अधिकारी कार्यालय में ही किया जाएगा। तो जिला कार्यक्रम अधिकारी वहाँ पे इन चीज़ों के लिए व्यवस्था की जानी थी। इन चीज़ों को लेकर के सरकार ने पैसे भी दिए और लेकिन जो कार्य थे मुख्य सेविका को करने थे वो आंगनबाड़ियों से पैसे लेकर के कराए जा रहे हैं और इसके लिए भुगतान वगैरह सरकार ने जो निकल के जानकारी आ रही थी, लोगों का कहना था कि चार सौ रुपये यहाँ पे आप लोग काफ़ी देखने में आप लोगों को दिक्कतें जरूर होंगी, लेकिन अगर आप देखने चाहेंगे तो देखने में आ जाए, क्योंकि ये स्क्रीनशॉट वगैरह जिसने भी लिया है वो काफ़ी साफ और क्लियर नहीं आया। यहाँ पे आंगनबाड़ी केंद्रों की मासिक प्रगति रिपोर्ट फीड कराने हेतु जिला कार्यक्रम का जो कार्यालय, तो यहाँ पे लिखा है योजना के अनुसरण हेतु मासिक प्रगति रिपोर्ट की फीडिंग, आंगनबाड़ी केंद्र के लाभार्थियों की फीडिंग, किशोरी बालिका योजना के लाभार्थियों की फीडिंग, आंगनबाड़ी केंद्रों पर पेयजल, शौचालय इत्यादि की फीडिंग हेतु। अब इधर धनराशि वगैरह के बारे में भी जानकारी दी हुई है। चार सौ रुपये जो है प्रति आंगनबाड़ी केंद्र हेतु दिए गए हैं। तो इन चीज़ों को लेकर के, लेकिन ये पैसे कहाँ जाएंगे, किसके पास जाएंगे, इन चीज़ों पर बहुत से लोग परेशान हैं। बहनें कहती है कि हमारे अकाउंट में आएंगे, लेकिन वही जानकारी संगठनों के माध्यम से बहनों से निकल के आती है कि आंगनबाड़ी बहनों के खाते में नहीं जाएंगे, मुख्य सेविका के काम थे तो हो सकता है उन्हीं के पास ही जाने चाहिए। और इन चीज़ों को लेकर के काफ़ी और भी बातें जो भी निकल के सामने आएंगी आप लोगों के समझ जरूर रखी जाएंगी। फिलहाल के लिए सभी साक्ष्य जो भी हैं वो आपको अपने फेसबुक पेज पर मिल जाएंगे, क्योंकि इतना सब हम बार बार बोल तो नहीं पाएंगे और ये सभी चीज़ें आप लोगों को अपने फेसबुक पेज पर मिलती रहेंगी। कुछ ऐसे लेटर होते हैं जिनको हम यहाँ पे आपके सामने कुछ जो रख देंगे बातें, लेकिन उन चीज़ों को लेकर के आप लेटर चाहिए हो अगर तो अपने फेसबुक पेज से डाउनलोड कर सकते हैं। अपना पेज की लिंक वगैरह जो है आप कमेंट में लिख दीजिए लिंक, अगर नहीं जुड़े हैं, अगर जुड़े हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप लोग लिंक मत लिखिए, उससे अच्छा कि आप फेसबुक पर जाएं और all India anganwadi news लिख दीजिए इंग्लिश में और या हिंदी में, आपके लिए पेज आ जाएगा all India anganwadi news का, और वहीं से आप जुड़ सकते हैं अपने पेज से। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए, मिलेंगे आपको अगले वीडियो में अगली बड़ी खबरों के साथ में। तो ये मानदेय वगैरह को लेकर के जैसा कि जानकारी बहन के द्वारा मिली, काफ़ी बहनें हमारी परेशान थी, तो आज उनकी परेशानियां कुछ हद तक समाप्त हुई होंगी। तो आपको वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना, और डाटा फीडिंग को लेकर के आप लोग अगर जागरूकता चाहते हैं और ये सब चीज़ें छोड़ दीजिए कि हमारा नाम अगर आएगा तो जो है सुपरवाइजर ये करेंगी वो करेंगी, जो गलत कर रही हैं उनका विरोध अगर आज नहीं करेंगे तो फिर आप शोषण के शिकार ज़िंदगी भर बनते रहेंगे। फिर उसके लिए आप रोएं या कुछ करें तो उस कोई फ़र्क और कुछ इसका जो है सल्यूशन भी निकल के नहीं आएगा, क्योंकि अगर आप डरते रहेंगे तो लोग डराते रहेंगे। कारण यही है और संगठनों का भी यही कहना, जो बहनें जितना ज़्यादा जागरूक हैं वो आज इन चीज़ों से जो है सरकार से लड़ सकती हैं और अपने जो अधिकार हैं उनको जानती हैं, और उनसे शोषण नहीं हो रहा है, उनके साथ शोषण उन्हीं के साथ हो रहा है जो बहनें कुछ जानती नहीं हैं और जिनको जैसे तरीके से चाहें सुपरवाइजर वैसे काम करा सकती हैं। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए, मिलेंगे आपको अगले वीडियो में अगली बड़ी खबरों के साथ।